ये पिर वेलखंड, बिया पार्ट टू, इनकी बिया सेकंड येर, सेमेस्टर फोर रहाएगा, इंग्लिस लिटरेचर, इसमें हम मॉड्ल पेपर हल करेंगे, पूरा कम्प्लीट, तो वीडियो मां तक बने रहीएगा, वीडियो पसंद आया, लाइक कर दीजेगा, ये कमेंट हो चुके हैं, प्लेश्ट पिजा के देख सकते हैं, आप लोगिजट कर लें, अगर्न वीडियो जो इनकी बची हुई है, उनके वीडियो आएंगे, तो पेपर जो हमारा महल पेपर था, उसको बनाना जरूरी था, क्योंकि किसकार से आपका एक गिजाम पेपर आयागा, त पितालेश, चार तो चौवीस, ठीक है? तो इसी तरीके से जो सिधीली कास्टीर वाले हैं, जिनका सेकंड सेमेंश्टर है, तो उसमें भी किसी के दो पेपर हैं, तो कमेंट में अपकोड नमबर और पेपर दुरू बताएं, और जिसका एक पेपर है, तो उसका हम एक पेप पर भी सिंगल तायर कर देए हैं मॉडलोब फेपर फेसे सेट सेमस्टर उसका फ़ास्ट पेपर का मॉडलोब फेपर पर पर तैर हो चुका है वह प्लेश्ट में अफ जा सब्सक्राइबर यह यहां पर आपका 25 नंबर का आपका मिट्रम हुआ है ठीक है और 75 नमबर का आपका जो objective type question होगा वो होगे इनकी 4 आपसंद राइट दिये होगे उसमें से आपको select करना एक जो की right होगा और OMR base पर exam आपका होने वाला है चुकि आप से कैसे मिटम दे चुके होगे तो साधाही से काम करें और आपको कोई से भी 75 कोशन ही हल करने है लिए पर कोशन आपके दिये होंगे 100 ठीक है 100 कोशन दिये होंगे उनमें से आपको 75 कोशन हल करने है तो आई देखते हैं यहां पर दिया हुआ कुछ instruction दिये हो है each question has 4 options यह प्रते कोशन में 4 options दिये होंगे out of which only one is correct उनमें से एक हमारा सही होगा ठीक है तो choose the correct option for answer और अपने answer के लिए सही option को आपको सेलेक्ट दमाए कोशन पहला है what are the two main types of translation की मुकरूप से transition के जो main प्रकार है क्या है ठीक है तो आई यह देखते हैं answer को इसमें आपके चारा option दिये हुए हैं ऐसे ही आपको बहां मिलेंगे free and formal translation written and spoken translation literal and forgetive figurative translation and literal and free translation तो literal and free जो हमारा चौत्ह अपसन डी यह राइड जाएगा अगला कोशन हमारा है which of the following is process of converting written written in a spoken which of the following is process of converting written a spoken contact from one language to another language तो यहां पर हम किसकी आत करते हैं interpretation करते हैं translation translation होता है translation होता है ननाबदीज तुम translation के थरोह में जो other language में जो conversation करते हैं तो वो translation के मादिम से करते हैं कोशन हमारा अगला है what is machine transition machine transition क्या है ठीक है तो यहां पर दिया हुआ translation performed by the human translators अगला हमारा B है translation for not by artificial intelligence अभी इसमें आपके दूप्शन और हैं नेक्स्ट है ट्रांस्ट है ट्रांस्ट है ट्रांस्ट है तो यह राइट आंसर है आपका अगला कोशन है हिंदी उर्दू संस्क्रत इंग्लेश तो उसमें हम संस्क्रती उसकी अगरते थे ठीक है अगला कोशन है प्रतेक सब्जिश का मॉडल पेपर आएगा तो अपने दोस्तों में सेर्करत रहिएगा अर्ट हो ट्रांसिटिड़ ता बागवद गीता इंट् इंग्लेश फर्स्टाइम उनलएकि फ्रस्टाइम यंग्लेश करें मतलब की परीजें कंटीडरी के बागवद गीता को इंग्लिस में ट्राइट के था पहली वार कोशन हमारा अगला है सिक्स सिक्स कोशन है विच इंडियन लाइंग्यूज है लार्जेस्ट नंबर आफ ट्रांसलेशन पब्लेज़ यह भारत की कौन सी भासा जो की सबसे बड़ी ट्रांसलेशन नंबर यह बहुत अधिक उसके में पॉल्डिस हुए हैं इनके प्रकाशन हुआ है तमिल है बंगाली है या फिर मराठी है या हिंदी तो हिंदी जो है हमारे हां लार्जेस्ट नंबर इन्हीं सबसे अधिक हिंदी वासा में ट्रांसलेशन होता है यह प्रकाशन होता है ट्रांसलेशन का अगला कोशन इंडिया का कौन सा इसा राइटर है जो कि famous है किस काम के लिए Shakespeare का वर्ज़ वर्क है उन्होंने उसको वेंगाली में चेंज किया है यह वेंगाली में ट्रांसेट किया है तो ऐसे कौन से लिखक हैं तो यहां पर देख लेते हैं चार आपन दिये हुए है बंकिम चंद चटोपाद्धिया है सत्य जीत राय रविन्दनाद टैगोर यह पर सरद चंद चटर जी यह चटोपाद्धिया है तो जो आपका सी है आपसन रविन्दनाद टैगोर तेमिनल टैगूर ने सेक्सपिर की अधिकान स्था सेक्सपिर का बर्क जो है वो बेंगाली बासा में ट्रांसेट किया है कोशन नम्बर एट है हमारा विच इंडिया राइटर बाज अवार्ड दा नोबल प्राइज इन लिटरेचर इन इंडिया मतलब भारत के किस बहरती है लेका के लिए नोबल प्राइज दिया गया था सहत के छेतर में कब दिया गया था 1913 में 1913 1913 में कलेक्शन एक पोएम आप गीता जली जिनकी पोएम है गीता जली नाम से तो आप नाम सुना आप समझी जाए होंगे तो यहां पर रविना टाइगूर की रचना है अगरा कोशन है हमारा इनकी जो मौडर्न इंडिय लिटरेचर है भारत का बरतमान साहित है उसका पिता किसको का जाता है तो यहां पर चार राटर दिया हुए हजारी प्रसाद दुवेदी महाविरी प्रसाद दुवेदी भारतन हश्यंद्र मुंसी प्रमचंद तो जो राइट आंसर आपका है व और सेकें सेमस्टर जो आपका पेपर होने माला है आपका यह मिलिटरी शांस का तो उसका वीडियो आपको मिल दागा सामको अप्लोड हो चुका उससे आप दोस्तों में सरक्रतर रहिएगा बाकी वीडियो और आपको प्रोबाइड हो जाएंगे कोशन नमबर टैन है और अर्ली नाइंटिन सेंचरी इन्हीं 18 सताबदी के आंत में और 19 सताबदी की शुरुआत में जो बिटिस इंडर कंपनी थी तो कौन साइसा हमारे जो किसने उसकी अलोचना की या उसके जो टांसेटर जा इन्हान वाद था उसको प्रोब्शन तरीके से कारे किया तो यहा मौन रहा है यहीं किसी आफसन आपका राइड है और इसी को आपको बिल्कुल डाल प्लैक पें लेकर जाना बाल पर अब परक कर देना और भी अच्छे तरीके से बाहर ना निकले और गोला आपका रिंग अधा भी ना हो गम्प्लीट हो जाया हूँ है वो वाजदा फस्ट इंडियन बुमेन टू टांसीर दा कुरान इंटू इंटू इंग्लिस यनि भारत की कौन सी ऐसी महला है जिसने कुरान को इंग्लिस में ट्रांसेट किया है तो वहाँ पर आपके चारप्सन दिये हुए है हिस्मत चौगाटी शल्मान अंसारी हरुना राय बेगम आयसा सुल्ताना इनी ने इसलान की गुरान है जो इसलान धरम का गुरहत है उसके लिए इंग्लिस में ट्रांसेट किया है अगला कोशन हमारा है विछ इंडियन लैंग्योज है दा लार्ड़जिस नंबर का मतलब कुरान का इब्सक्राइब कोष्ए है ंर्डी मिलता है फिल्स टरण फेलस में मिलता है या फिर या फिर फिर हिंगलिस नाption है कि अगला कोशन है हाव मैंनी काइंट साफ टांसलेशन इन इन लिट्रेचर इन टांसलेशन इन टांसलेशन जो हैं जो इन लिट्रेचर में किसने प्रकार के रहे होते हैं तो दो प्रकार के ठीक है फिर टांसलेशन और लेटरल टांसलेशन तो यहां पर काइंट साफ टू इसको विचाब दा विच टाइप आप टाइशन इस मोर फोकॉस्ट ऑन मेंटेनिंग दाइको रेशी एंड अब टैक्स जो मारा स्योट टैक्स होता है उसके लिए मेंटेन करने के लिए हमें किस प्रकार के टाइब फोकस करना चाहिए में कौन सा होता है तो यहां पर चार हमारा पीच टाइप टांसेशन इस मोर स्यूटिट फॉर लिटेरी वार्ट लिटेरी वर्क मतलब जो कौन सा ट्रांसेशन ऐसा है या रुबात तरीका चाहिए जो लिटेरी वर्क के लिए सबसे सुटियेवल है यानिकी उचित है तो यहां पर लिटेरल टाइशन है फुरी कि अन्वर 16 है कि इस टाइब आप टांसेशन इस टीपिकली यूज्ट फ़र डिप्लमाटिक कम्मुनिकेशन एक इस किस टांसेशन के करते हैं या से प्लेटरी टांसे तुर्ते हैं इनमें से नहीं है आप तेज़ाएगा C राट आपका किया कर नहीं विए ऐसकते हैं और डिपेंडिंग षी कानटेक्स and content हő और रहता है है कैका चाहे है जो प्रसंग दिया होता है इस Google को बच्चों को प्रवाड कराता है फिर दिया हुए नाइदर इस इफेक्टिफ फॉर डिपलमाटिक कम्मुनिकेश्ट तो आपका सी आप सब्सक्राइट है अगला आप संदेखते हैं तो यहां पर जो सी आप संदिया हुआ है वह बूद कैनी भी इफेक्टिफ डिपेंडिंग ओन आइस पैसेटिक कांटेंट कास्ट तो यह आपका राइटेस यह आप संथिक है पोशन अगला है अगला वीचाब्दा फालोइंग टैक्नी टेक्नोलो का आप्टिकल करेक्टर ट्रिक्मिनाजेशन टर्मिनलोगी और आप काशन दिया हुआ राइट सी एक्टमाटिक स्पीच ट्रिक्मिनाजेशन इसी को भी यूज करते हैं अगला पोशन दिया हुआ है 19 वीचाब्दा फालोविंग इसे पापलर ओपन स्योड़ सॉफ्ट्व वर्ड गूगल ट्रांसलेशन और डी या आपका है अगा ओमेगा तो ओमेगा हम यूज करते हैं ठीक है कोशन नमबर 20 है विचाब्दा फालोविंग इस एन एक्जामपल आफ ट्रांसलेशन मनेजमेंट सिस्टम इन ट्रांसलेशन मनेजमेंट सिस्टम के लिए कौन सा हम यूज करते हैं साफ्ट्वेर तो यहाँ पर या इसकाई इसकाई पर डॉप बॉक्स गूगल टांसलेट म ने मोकी ठीक है तो में मोकी उज़ करते हैं अगला कोशन है फिचाब्दा फालोविंग इस एक फैक्टर दा कंसीडर तू कंसीडर बेन सेलेक्टिंग एक ट्रांसलेशन टूल और टेखनोलोजी इन जो ट्रांसलेशन टेक्नोलोजी उसके लिए हम फॉन साटूल कौन साइक इस एक लिए उसकरते हैं सेलेक्टिंग करने के लिए लेंगेश को तो यहां पर दिया हुआ है सब्सक्राइब लाइंग यूज ट्रांसलेशन एक और इस टूरिया पिंजर पिंजर काहनी किसे ने लिखी यह तो आनसला आपका मिल गया मुईता पृत्म ने लिखी है यहां पर आपसान आपके तीन और हैं जिन में सुरुक आंतर पार्टी निराला दिये हुए हैं जसेंग परसाद ननापदीज ठीक है तो आपका पहला था अमरता प्रितम अगला कोशन आपका है इन विच यह पिंजर पाज पब्लिज्ट ठीक है पब्लिज्ट जो पिंजर थी वो कहानी कब पब्लिश हुई थी तो इसमें भी आप साना आपके दिये हुए चार देख लेते हैं 1940 in 1970 1950 उन्हें साथ तो सी आप सो नट जाएगा इनकी 1950 1950 में प्रफिस हुई है बहुत इंट्रेस्टिंग कानी है वू ट्रांसेड पिंजर इंटो इंग्लेज किसने पिंजर काहनी को इंग्लेज में ट्रांसेट किया है तो यहां प्राइटा देए हुं शुधा बर्यत आंदुलिकर खुष्वन सिंग राशित खान तो आपका राटांसे शी जाएगा खुस्बन सिंग जो है इन्होंने पिंजर कहानी को इंग्लिस में ट्राइट किया है और उसका नाम है स्केल्टन अगला कोशन हमारा है तो यहाँ पर चार नाम दिये हुए है तो सी आपसना पिरतम को यह पहली मेला है जिनोंने साहत अकादमी प्रुसकार प्राप्त किया कोशन 46 है भू ट्रांसेट दानोबल पिंजर टू फ्रैंच मतलब किसने नोबल पिंजर के लिए नोभी नावलए कुछ रखता है तो आपको ध्यार रखना है कि नोबेल है उपन्यास है तो फ्रेंच में किसने इसको मतलब किया है टांसेट माइकल कोर्ज ने थामस जोर्ज ने फिलिप सिट्नी ने टैनिस मैटिंग्स इन्हों ने किया है इसमें आपको सारे कोशन का अंतर मिलेंगे पूरा परी सालब होगा थोड़ा से टाइम लगएगा वाट इस सेटिंग अब दनावल पिंजर नवल पिंजर की सेटिंग क्या है मतलब किस बेस पर आधारित हो तो लिखा है पोस्ट इंडिपेंडेंटेंज इंडिया यह भारत के जादवारत से पहले का है जब हिंदुस्तान पाकिसान का बड़ारा हुआ था उस पर यह कहानिया दा रिता है पुरा नावल और इस पर एक मूवी बनीए पिंजर जिसमें प्रिति जिंटा और सारु खान का रूल दिखाया गया का पिच्छी मूवी है इस कहानी को समझने के लिए वाट इस प्रिजियस टेक्स्ट ये भी नहीं है मतलब ये समाज जो धर्मिक तर्फ से जुड़ा हुआ है नहीं है इस अने माप बलेज किसी गाव का नाम है नहीं है तो आपका जो राइट अंसर है बुजाएगा इस सिंबल आफ सर्भाइवल एंड हो यह एक आसा और आपने आपको बदलाव करना समय कंशार कोशन नमबर 29 फुक इस दा ऑथर आफ आसू आसू कर लिखा है किसे ने आसू लिखा है माधी बर्मा ने माशता देवी ने तो जैसंकर पसान लिखा हुआ रचना है आसू यह भी काप इंटरस्टिंग मतलब कहानी है आसू आपकी आठ ही नोट है कि आठों इसकोशन में निखा लें सबस्क्राइब लगेगा बनानें कि पीचाप दा फॉलिउंग करेक्टर इस पिंजर इस शिंबल आफ होप एंड रिशान्स रिसालोंस तो यहां पर कौन सा करेक्टर साय जो होप एंड रिशान्स का सिंबल है तो है वो लग्जू ठीक ह अगला कोशन हमारा है 31 वो इस पाप्लर एज महा कभी एंड केंग आप ड्रामा इन्ही कौन से कौन है जो की महा कभी और केंग आप ड्रामा इन्ही की नाटक का लिखने का अला राजा किसको का गया है तो यहां पर आपके विचार आपसंदिये हुए रमने टैकुर दिये कोशन नम्बर 32 32 में दिखा हुआ है वियर एंड वें जैसेंकर प्रसाथ बाजबार ठीक है जैसेंकर प्रसाथ का जन्म कवर कहा हुआ था तो सीधा अंजर बताते थे आपके लिए यहां पर दिवाका भी आसन दिये हुए तो जो डिया आपसंदा जाएगा आपका एनकी 1889 बाराणरसी 1809 में इनका जन्म बाराणरसी मुआ था ठीक है अगला कोशन है जैसेंकर प्रसाथ बिगेन डाइटिंग बर्क इंड पोईटरी इन जैसेंकर प्रसाथ ने अपना जो काब्भे जो राइइटिंग ठा यानि जो लिखन था किया थि लिखने का कम थूरो एक ला पूस्चन दिया हुआ है इस संगर प्रसाद के अंसू इंटु एंग्लेस बिद दनेम आफ दा गार्डन आफ लोलू लीनेज जो लिखा रचना की ए ज़संगर प्रसाद के आंसू फोएंब तो यह किस ने लिखी है तो पीटर पीटरसन माइकल जैक्सन इसाक न्यूटन चार्स एज़े वाइट तो चार्स एज़े वाइट है इन्होंने आशू को इंग्रिज में नाम दिया है दा गार्डन आफ लोन्लीनेश अगला कोशन है थर्टीपाइब जैसंकर प्रसाद है अगला आफ्टर हूज देद जैसंकर प्रसाद हैं अगला आफटर हूज देद जैसंकर रूट आंसू आंसू की रिचना की ये जैसंकर पुशन है जैसंकर पुरताद की मिर्टव कब होती है तो जैसंकर स्प्रदाद डाए हिन 1937 1937 में इनकी मिर्थी हो जाती है जैसे अंगर परतात की अगला कोशन है दा पिले कन्यादान रिवर्फ और रांदा कन्यादान जो पिले है ये ड्रामा है हमने करता है पड़ ली इससे पहले हमने नोबल पड़ा था हम अगए पिले पर तो सोशल इसूस जेंडर इसूस मैरेज अब जयोती फैमिली एन प्रोलिटिक इसूस तो सी आप से लड़ जाएगा मतलब जो पिले जो कन्यादान पिले है वो किसके इर्द गूमता है तो मैरेज आब जयोती जयोती की साधी पर इस डिपेंड है नाटक मतलब इन सब्दों को किस ने कहा तो सी आप से लड़ जाएगा नाथ देबलागी कर अगरा कोशन हमारा है वाट इस कन्यादान कन्यादान क्या है ए मूबी है मतलब भारती है जो साधियां होती है तो आपका बी राट जाएगा आप सन अगरा कोशन आपका है 42 42 में है वाट इस डाथर आफ दा स्टोरी अमरसर आगया अमरसर आगया जो कहानी है वो किस ने लिखी है ठीक है तो यहाँ पर आपका राइटर है मोहन राकेज भी समसाहनी और भात्तिंदू हर्शन तो अब हम पढ़ेंगे स्टोरी तो यह भी समसाहनी कहनी है अमरसर आगया जो कि पंजाब का काफी परसेदराज मतलब हो है सहर मतलब किस कालिज ने बीसम साहनी को इंग्लिस लेक्चर की तरफार इंने उन्हें भुलाया था अप्ऱाने के लिए तो दयाल सिंग कॉलिज, हंसराज कॉलिज, जाकरुषएन कॉलिज या तेरे दियंदेर उपध्धा कॉलिज तो आपका राड़ आगा सी आपसन जाकरुषएन कॉलिज अगरा कोर्शन आपका है 44 गेट दा पदम भूशन अबाड और हंधी लिटरेचर लिए कर लिए लिए कुछ परण भूशन आबाड कम लिए था तो अनिकी 2002 में यह पुरस्वाइब अपदम भूशन आबाड हंधी लिटरेचर में कि वाट इस देंग्लिस वर्जन आफ स्टूरी अम्राइब आ गया अम्राइब आ गया जो है तो उसका इंग्लिस बर्जन क्या है दर ट्रेन है और रड़ तो यह आपका राट अप्सिंज आएगा भी जुशन है अगला पॉर्शन देखते हैं 46 46 में है वाट इस शेटिंग आ आपे आप समय के लिखा हुआ है तो इसमें क्या है द्यों मिन यूर्ट टबार से निविच्ट के समय प्रहार से पहले आफटर आटेशन बटबारे के बाद मतलब कब लिखा गया यह दो इंडि Canadian इंडिया और पाकस्तान जिस समय इंडिया और पाकस्तान पापकस्तान एक अगला पोशन है वाटिज दा इस के इना का जागाए मैं का मतलब क्या है यहीं कि यह इसली मत्बेद थी था उदिभा घुक्त में स्काहिए जो में क्या था तो यहां पर आपके आप संदी यह उए ट्राइब कान्फिक्ट भी लव एंड डूटी दूसरा है ब्लेक कें दबड़ेक्ट बिटीवें ट्रडीशन एंड रूइंड अजिया हुआ है दा कानफिलेक्ट ओ बेटीवीन हिंदू एंड मुसलिम तो हिंदू एंड मुसलिम जो आपस में मतवित था उस पर दिखेंटा इनका इनकी कहानी थी हम रहसे आ गया अगला कोशन है वेंड़ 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 भीशम्साहनी बॉर्ण भीशम्साहनी के जन्म कब हुआ था तो एट अगस्त 1915 1915 अगला कोशन है फूरोट दा स्टोरी दा हंट दा हंट स्टोरी किसे ने दिखिए माधी बर्माने अमरा था प्रितम ने मासवता देवी की रिखिवी रिचना आए ये ये साट स्टोरी है ठीक है अगला कोशन हमारा है मासवता देवी बॉस बॉर्ण इने बैरियस लिट्रे सब्सक्राइब उब आवार्ड कर दो रिया किस खत्रग सब्सक्राइब करना अगरा कोशन है माहाए सुथादीपी पाजबर्न माहाए सब्सक्राइब कभ हुआ था इन 1925, 1926, 1927, 1908 तो आप इनका जन्म होता है इन 1926 में 26 मिन का जन्म होता है अगला कोशन हमारा है 52 52 कोशन है विच पोलिटिकल लीडर डिड़ महासुता देवी सपोर्ट मतलब किस ने कौन से नेता ने जो है राजिती नेता ने सपोर्ट किया था सुसमा सुराज, नरंदर मोधी इंद्रा गांदी, बनर जी तो ममता बनर जी ने इनको सपोर्ट किया था अगला कोशन है वेंड डिडर महासुता देवी डाय महासुता देवी की मिर्दु कब होती है इन 1924 इन 2015 इन 26 इनकी अगला कोशन मतलब ये स्टेटमेंट किस ने कहा था इनके बारे में तो लिखा है जालिम शिंग, बनबारी सिंग, तैसील दार सिंग ये तैसील दार सिंग ने कहा था महादीवी शुता के लिए अगला कोशन है देन बाज महासुता देवी महादीवी शुता की पहली बुग का पॉब्लिस हुई थी तो यहाँ पर आपका आपसंद दिया हुआ है इन 1956 1956 में पहली बुग निकी प्रकासद होती है अगला कोशन आ गया है फिर से लिगा हो रूट दा पिले आदे दूरे जो आदे दूरे नाटक है वो किसके दूरे लिखा गया है इसका इंग्लिस बर्जन है Halfway House यह इंग्लिस बर्जन है अगला है जैसंकर परसाद विसमसानी, मोहन राकेश, अम्रता पृतम तो यह जाएगा स्री आपसंद, मोहन राकेश ने लिखा है अगला है मोहन राकेश, बाजबार्न, मोहन राकेश का जनम कवर कहा हुआ तो यहाँ पर इंग्लिस देख लेते हैं इन 1922 पटियाला इन 1923 जालंदर इन 1924 पठान कोट इन 1925 अम्रत सर तो यह आपसंद, आपका राट जाएगा कोशन नमबर 58 है मतलब मोहन राकेश स्टार्ट इस कारियर मतलब मोहन राकेश ने अपना कारियर किस तरीके से स्टार्ट किया था इन्हीं किस प्रकार से स्टार्ट किया था किस छेतर से एज एड़ोकेट वकील के रूप में एज टीचर रध्यपक के रूप में एज बैंक प्लाइब रूप में एज पोस्ट मास्टर तो यह पोस्ट मास्टर के थोई नहीं काम दोना शुरू किया था अगला कोशन है 2459 वाट कांड आप पले आधिया धुरी मतलब आधिया पले क्या है कम सब्सक्राइब पले कॉमेडिया रोमेंटिक है यह रिएस्टिक तो जो आधिया धुरे औले है यह वास्थतव इंद्वर्दी केंनल नाव दिए वे सब्सक्राइब रहनर है तो यह पर चाहर मेंद्रा अलोगा सरी आ सोग शावित्री विसका सेंट्र कर्रेक्टर है सब्सक्राइब होती है तो यहां पर आप संदिया आपका राइट एक इस बता जाएं सीधा भी दिया हुआ है वह है 1972 मिर्ति हो जाती है कोशन नंबर है हमारा 62 62 कोशन दिया हुआ है तो इसमें दिया हुआ है वाट अर्दा इनकी आदे दूर्य का दूसरे नाम क्या है या अन्म किसे नाम से जानते हैं तो लिखा है अगला कोशन हमारा है हुआ रोट फूरोट प्ले कन्यादान ठीक है अब कन्यादान किसन ने लिखा है बिजे तेंदर कर ने लिखा है इनको देख लेते हैं महुंडाकेश का देख लिए हमने अबला कोशन हमारा है कि कन्यादान किसन लिखा है तो यहां पर दिया वह महुंडाकेश बिजे तेंदर कर अमरता परीताम महाभी परसाथ दु विज तेंदलकर विज तेंदलकर का पूरा नाम क्या है उतो यह अप्र आपकर सुनर दिया हुआ है विज रिपकर विज टेंडाली तेंदलकर विजय अधुन्रड़ पंट थेले टाइट सीक आपका अधा जाएगा अगला कोशन हमारा है वेन वाज दपले कन्यादान जिटिन कन्यादान जो नाटक है वो कब लिखा गया था अगला कोशन हमारा है विजे तेंद्रुकर इस फेमस एज बिए तेंद्रुकर जो फेमस है वो किस के लिए फेमस है प्ले राइट नाटक लिखने के लिए रूड़ का जर्नलिस्ट ठीक है राजनितिक मतलब विचारकने वाले या विचारक टेलिविजन कांटेंक्ट राइटर इन्हीं जो राइटर कोशन हमारा है 67 67 में दा पिले कन्यादान रिवाल्फ अरांड दा जो कन्यादान पिले है वो किसके अर्द गर्द गूंता है तो यहां पर आपका राइट अंसर जाएगा जिंट रिसुए सोचल रिसुए महादेवी सोयता सुरी मैरे जाब जी होती है अगला कोशन हमाना है ओ वाट इससेवाकष वर्ग तो सेवाकष वर्ग क्या है मैलेएं म्-पि प्लिडीकल लीडर तो सोसल एक्सभीस्ड तो यह सोसल एक्सभीश भावश्छ है नहीं समाजी करकता हूं अगला कोशन हमाना है वाट इस दा तीम आफ अरुन अठाबले बूक जो अनुचाले बुक है उसकी थीम क्या है किस बात पर लिखिया यह तो लिकाः फिंधिलेश लिटरेचर करेबियन लिटरेचर देलित लिटरेचर या रिजिस लिटरेचर तो यह देलित लिटरेचर पर पर डिपेंड करता है कोशन नमबर 70 what is the first step of transition practice मतलब की सबसे पहली टैंसे प्रिस क्या है टांसिटिंग दाइस्ट इमेड़ेटली एडिटिंग दा सी और स्टेक्ष्ट फिर आपको दिया रीडिंग एंड अंडर्स्टेंडिंग दा स्यूर्स टैक्ष्ट यह आपका डाप्सन है अगला देख रहेते हैं कि विच आपदा फॉल्विंग इस डॉंट इन ट्रांसिटेशन प्रेक्टिस मतलब हमें ट्रांसिट करते समय क्या नहीं करना चाहिए तो उसमें आत्म प्रॉश्ट जाएगा यूजिंग मसीन ट्रांसिटेशन बिदाउट हुमन एडिटिंग दियू मतलब बगर मानव के रिवी की बगर हमें ट्रांसिटेशन का यूज नहीं करना चाहिए अगला कोशन है हमारा विच आप दा फॉल्विंग इस एडू कि जेडू इन ट्रांसिटेशन प्रेक्टिस और हमें क्या करना चाहिए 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 तो वर्किंग विदेटरस्ट हमें अपने सब्सक्राइब को उसमें सुधार कर सके हैं 23 विच आपदा फॉल्विंग इस नाट डू इस एडॉंट इंटांसिटेश हमें क्या नहीं करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए यह आपने देख लेते हैं जो आंसर राट बनेगा बही बता दे रहा हूं यूजिं सब्जेक् सब्सक्राइब करना चाहिए और टैमिलोजी जिससे हमारा जो हम लिख रहे हैं वहमारा प्रभाववाली बने एनिस सब्जेक्टिव आफ ट्रांसलेशन सब्सक्राइब करना चाहिए तो यहां पर दिये हुए आपके चार आपसंद दिये हुए हैं यूजिंग आउट्र आउट्डेटिड दा इन्करेक्ट टर्मिनलोजी एंड प्रफ्रेवेंस फार सब्जिक्ट मैटर यह भी नहीं है आपसंद भी देखते हैं इनको यूज़ करना जाहिए नहीं करना चाहिए कोशन आ रहा है हमारा आपसंद सीडाइट है प्रोग्रेस रिपोर्ट ऑइज़ प्रोग्रेशन कपर जो प्रोग्रेशन नहीं हिए विसका है करें एंड प्रोग्रेस रिपोर्ट उसकी नेमित रूड की रिपोर्ट प्रोग्रेस्ट करें उसमें मतलब गुरोथ करें ऑन दा ट्रांसेशन प्रोजेक्ट और उस अनभात के प्रोजेक्ट यह कारकरमपर है यह कारिया पर कोशन नमबर 75 विच आप दा फालूइंग इस एडू इन टांसेशन प्रेक्टिज हमें क्या करना चाहिए जब हम टांसेशन कर रहे हैं उसके बहस किसमें क्या करना चाहिए था एक या करना चाहिए तो इसमें आपको राटा साथ दे रहा हूं कि वीडियो लंबा हो जाएगा तो इसमें हमें यूजिंग एक कांटेंट एंड टर्मिनलोजी एंड इस्टाइल गाइड थ्रू आउट दा ट्रांसेशन प्रोजेक्ट मतला हमें गाइड लाइन के अनुसार यह उसको हमें पूरा करना चाहिए सीजी आला आपसार जाएगा पूर्शन मराया 76 विच आप दा फालूइंग इस डॉंट इन ट्रांसेशन प्रोजेक्टेस ट्रांसेशन प्रोजेस करते हैं समय हमें क्या नहीं करना चाहिए दिए गए पॉइंट की अधार पर तो इसमें हमें आप सार्बी राट है इंगनो होती हैं उनको हमें एकनोर नहीं करना चाहिए जो भी हम सोर्स टेक्स्ट के बारे में लिख रहे हैं यह ट्रांसेट कर रहे हैं किसी के बारे में किसी भी लेंगुज को विचाब दा फालूइंग इसे डॉंट इंट इंटासेशन प्रेक्टिस हमें क्या नहीं करना चाहिए जब हम भाइस करते हैं आई आप तहां देखते हैं राइट वाला जो राइटर भाई देखेंगे फेलिंग रिस्पेक्ट कांस कॉंफीडेंट ली ऑफ दा स्योर्स टेक्स एंड क्लाइंट इंफॉर्मेशन हमें अच्छे तरीके से उसको फिल करना चाहिए रिस्पेक्ट के स साथ में और sleepy विश्वास सहत में आतमե।ा के साथ में js Pak दैसी और स्टेक्ट क्लाइंट इनफॉर्मेशन और इसमें जमरा उते हम उता उताब उसको सूचना भी करने चाहिए या उकित करना भी होता है 78 question number है बीचाब दाफ फालोईंग इस डू इंटासन प्रेक्टिस अब हमें transition practice करते हमें क्या करना चाहिए तो क्या करना चाहिए प्रूफ रिडिंग and editing the final transition ensure accuracy consistency and clarity मतलब हमारे दिये जो भी हम transition editing करते हैं तो उसके लिए finally जो विश्वास करते में उसको सुद्ध करना चाहिए और उसकी जो clarity है इनी साफ सफाई का देहां रखना चाहिए जैसे कि कोई mistaken आओ writing गंदा ना हो इनकी अच्छा printer काम करता हो कि कोशन नंबर हमारा 79 79 में है which of the following is not do a transition practice using appropriate तो इसमें कौन साह में ठासे यूज करना चाहिए तो यहां पर और भी हम राइट अंसर दूड़ेंगे सबसे पहले ignoring ignoring एग्नोरिंग एनी पोटेंसियल copyright and intellectual property issues related to the source text मतलब हमें किसी तरकार से कोई भी copyright या किसी की copyright नहीं करने चाहिए और अपने अपने इसाब से उसको clear करके मतलब उसका source text को उसी से लेटर जो इस हुआ है उसको क्लिए करके लिखना चाहिए तो आप सान कोशन नंबर 80 है 80 कोशन नंबर आ गया वीडियो कंप्यूटर में बाला 20 कोशन पर जे हुए है बड़ आप इस प्रोसेस ठीक है या रट आप सना आपका आपका आपको नंबर देखते हैं 81 81 क्या रहा है विच आप देफालोइंग ठीक है a don't in transition practice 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 काथ समय में क्या नहीं करना चाहिए तो making assumption about तर्गेट अडियोंस लेवर आफ फिल्मिल्टी विदाट सब्जेक्ट मैटर तो यह राइट आंसर यह आपको नहीं करना चाहिए इसी को टिक कर देना मतलब को रिंग कर देना गूल ब्लैक एबी सी जो भी आप संदिया वाफ के असार पर विचाप दाफ फालोइंग इस आपर नहीं जो नहीं करना है रिसार्चिंग अंड अंडर्स्टेंग ला कल्चरल एंड सूशियल कॉंटेक्स्ट आप टार्गेट लैंग्वेज एडियोंस एडिवर इस रोता हो ठीक है तो आपका सी वाला राइट जाएगा पर कोशन नमबर एक्टी थिरी है मास्वता द इन बेंगाली जन्पदवार्ड रोमन मैसी मैं जैसे वार्ड यह सारे ने मिलें ठीक है 84 में कि फेरा कोशन नमबर को टांसेर मादे उसा देवी दा स्टूरी दा हंट इंट इंट इंग्लिस दा स्टूरी हंट जो है वो इसको इंग्लिस में किसने लिखा है तो यहां पर दिये हुए हैं खुसबंध सिंग मौन राकेज तो गयात्री चक्रबरती शिवाग इन्हों ने इसको इंग्लिस में टांसेट किया है दा हंट स्टूरी को अब आउट अप ले डिटे विजय तेंदुलकर राइट फॉर्ट चिल्टरन मतलब विजय तेंदुलकर ने बच्चों की बारे में कितने प्ले लिखें हैं टोटल 15 16 17 या 18 तो 16 प्लेनों ने राइट किये हैं अगला कोशन हमारा है वें टीज बिजय तेंदुलकर की मिर्थव कब होई तो इन 2008 दौर आठ में की मिर्थव होती है अगला कोशन है बेन वाजदा पिले कन्यादान कन्यादान जो था नाटक वो कब लिखा गया इन 1996 निखा गया ये दपिले कन्यादान इस डिवाइड इन टू कन्यादान जो पिले है वो कितने एक्ट में बटा हुआ है तो दू एक्ट में बटा हुआ है एंकला कोशन है वो इज हैमर राव कॉंबले कौन है तो यहां पर आपने दिये हैं चार आपके पोईट जर्नलिस्ट एसेस्ट या पर बिजनसमेन तो वह एसेस्ट है एक निमंदकार है अगला कोशन आपका है वाट इज दा प्रोफेशन आफ नाथ देवी लाली कर तो देवी लाली कर का बिजनस क्या है प्रोफेशन क्या है बिजविसाय क्या है सोस्ट रिस्ट बरकर प्रोलिटिकल इस एमेले वो एक एमेले हैं इनकी विदायक मेंबर लिजिलिस्टिव असेंबली अगला कोशन है होम कोशन नमर 92 हूँ इस दा सेंट्रल करेक्टर अब दा पिले आदे दुरे जो पारी दुरे पिले उसका सेंट्र करेक्टर कौन है तो यहां पर देखते हैं सेंट्र करेक्टर उसका है शावित तरी ती के चारा आपसं दिया हुए है कि अग्यूशन है कुप विक्षिएंद फस्ट एडिटर हिंदी मैगजीन सारिका हिंदी मैगे सारिका का फस्ट एडिटर कौन था तो जश्ट्संक परसाथ बिसम साहनी मोहन राकेश बिस्ट इस थे ठीच ठीक है अग्यूशन नाटी-फोर बाड़ बाड़ दा नेम आफ महा नाम था तो यहां पर दिया हुआ है जहां सीर रानी और यह कुई नाफ जहां सी तो यह ही आपका राइट आंसर पहला वाला तकला कोशन है 95 95 में वाट इस दा फुल फार्म आप आई टी-पी-ए आई टी-पी-ए की फुल फार्म किया है वेर विसम साहनी वर्क्ड इन 1948 जहां 1948 में विसम साहनी ने कारे किया तो यहां पर जो आपका राइट आंसर है वो बनेगा बी दिया हुआ है इंडियन पेपल थेटर एसोशियेशन ठीक आई पी-टी-ए अगला कोशन हमारा है इसमें 96 96 में दिया हुआ है इन बिच लैंगिज बाज अमरे सर आ गया लिखा गया है तो वो किस भासा में लिखा गया है पंजाबी में इंगल्स में उर्दू में हिंदी में तो यह लिखा गया है इसला कोशन 97 शेबन What was the name of 20 सानी जो है उनकी आटो-बागराफी का नाम क्या है तो गुलाल का कील आलमगीर आज का अथीद या नणादीज तो ये आज के अथीद ये इनकी आटो-बागराफी कि इसकी भी सानी के 98 कोशन है वीच आब दाफालन अट इन क्या नहीं करना चाहिए तो यहाँ पर देखते हैं आप का है भी दिया हुआ है यूजिंग जैनेरीक यूजिंग जैनेरीक एंड नाज इस पेसेटिक लैंग्यूज डैट में अट एकुररीटी कन्वे दा इंटेंट इन इन पर शोर्ट टैक्स यह आई यह आप सना पर राइ तरीकनिक यहां पर दिया हुआ है नियूरल मशीन टांसेशन ठीक है यह आपसान राट जाएगा कोशन नंबर हंडी दिया हुआ है जैसे अंगल प्रसाद स्पोर्ट्री हवाइट्स हेलिमेंट हिंदी तो यहां पर आपको फिल कर देना या पर आप फिल नहीं करना आपको अर्भी उर्दू पर्शियन नाना भीज तो पर्शियन यहां पर दिखा जाएगा और अगला कोशन हमारा है यह कोशन अक्ष्टा हो गयता है इसमें एक चूट गया बीज में इसी दिए फूर्टी नंब फूर्टी वन कोशन था वहां पर ब्लैंक था तो यह इदर बढ़ हो जाती है तो आई होप उम्मित करता हूं वीडियो आपको पसंद आया होगा पसंद आप लाइक कर दिए दोस्तों से करना भूलिएगा मिलते हैं नेक्स वीडियो में थैंक यू